अलो स्ट्वेंट्स वेलकम टू आइटी जी मैस अकेडमी चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करो बैल आइकन के बटन को प्रेस करिए तू फाइन तू गेट दा लेटेस्ट अपडेट ओके नाव वीडियो कंटीनि करते हैं इस वीडियो में डिसक्स कर रहे हैं चैप्टर डिफ्रेंस सीशन की पॉब्लम्स और यह जो प्रॉब्लम है जेमिन नगी जनवरी को शिफ्ट टू में आये हुआ अचरू problem क्या है let function f and g be the differential function on R R में से differential function such that f of g is identity function ठीक f of gx क्या है कि identity function इसका meaning क्या हुआ f of gx is equal to क्या देराफ है x की बिलें तो this is meaning f of gx बस्ट्व एक्स है फोर सम आगे रीड करते हैं एक फोर सम a b है ना a comma b belongs to real number g dash a कितना 5 है g dash a is equal to 5 और g of a कितना given है b given है ठीक है तो आपसे बुचा हुआ f dash b is equal to f dash b किसके equal होगा ठीक है ना करते क्या है तो यह तो हमांपा जनकारी given थी ना इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ f of gx that equals to x ना इसको differentiate किया अपने with respect to x x के respect में differentiate करते हैं तो यह क्या बन जाएगा f dash of gx तो यहां से आ गया gx का differentiation कितना हो जाएगा g dash x और that equals कितना आ गया तो वन आ गया ठीक है और हमसे गुछा गया f dash b पूछा हुआ है ठीक g dash of a तो एक काम यह करते हैं इस वाले पार्ट में x is equal to a put करते हैं x is equal to a put करा हूँ तो it become f dash of g of a कुछ ऐसे आ जाएगा ना यह आ जाएगा g dash of a that equals to कितना आ गया 1 आ गया ठीक है तो यहां तक का पार्ट तो clear हो गया g of a का value कितना गिवन है b given है ठीक तो यह बन जाएगा f dash of b g of a का value g dash a का value कितना गिवन है 5 गिवन है 5 अपने यह आप उट कर दिया that equal to कितना है 1 आ तो यह f dash b का जब value आप calculate करोगे तो कितना जाएगा 1 अपन 5 आ जाएगा ठीक है this is answer और कॉंसर ओप्शन करेक्ट हुआ option d is correct options क्लिए स्ट्वेंट एक आसान सा पॉलमता है तो कहीं भी difficulty नहीं थी ओके थैंक यू